नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
आपत्तिजनक वीडियो में दिखने वाली महिला का दावा मंत्री बन्ना गुप्ता को नहीं जानती। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता का जो आपत्तिजनक वीडियो रविवार को बहुप्रसारित हुआ था, उसका एक वीडियो बयान मंगलवार को जारी हुआ है। इसमें महिला बता रही है कि वह तीन बच्चों की मां है और वह मंत्री बन्ना गुप्ता को जानती तक नहीं है। उसने कहा है कि वह अपने पति के साथ जो वीडियो चैट कर रही थी, पता नहीं उसे कौन एडिट करके वायरल करा दिया। महिला ने पुलिस से गुहार लगाई है कि जिसने भी यह काम किया है उस पर कड़ी कार्रवाई की जाए। इससे पहले उसका यह वीडियो इंटरनेट मीडिया से डिलीट कर दिया जाए, क्योंकि उससे उसकी काफ़ी बदनामी हो रही है। यहाँ बता दें कि इस महिला के बारे में विधायक सरजू राय ने सोमवार को खुलासा किया था कि मंत्री बन्ना गुप्ता के साथ वीडियो में दिखने वाली महिला बिरसा नगर की रहने वाली है और वह भालू बांस के एक फर्नीचर दुकान में सेल्स गर्ल है। विधायक ने यह भी बताया था कि वीडियो सार्वजनिक होने के बाद वह गायब हो गई है, उसके घर पर ताला लगा है। Jharkhand सरकार की एयर एम्बुलेंस सेवा जल्द होगी शुरू। बोकारो के गंभीर मरीजों को इमरजेंसी में देश के अन्य अस्पतालों में बेहतर इलाज के लिए ले जाने की सुविधा कम दर पर उपलब्ध होने जा रही है। बोकारो एयरपोर्ट से Jharkhand सरकार की एयर एम्बुलेंस सेवा 28 अप्रैल से शुरू होगी। बता दें, Jharkhand सरकार कम दर पर दिल्ली, बनारस, हैदराबाद, चेन्नई, लखनऊ, मुंबई के लिए एयर एम्बुलेंस की सुविधा उपलब्ध कराएगी। यह सुविधा बोकारो सहित Ranchi, देवघर, dumka, गिरिडीह, धनबाद और जमशेदपुर एयरपोर्ट से भी मिलेगी। सूचना के बाद महज तीन घंटे में एयर एम्बुलेंस की सेवा उपलब्ध होगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अट्ठाईस अप्रैल को इस सेवा की शुरुआत करेंगे। बता दें, राज्य सरकार अपना एयर एम्बुलेंस रख रही है जो स्टेट हैंगर में रहेगी। बोकारो सहित Ranchi, देवघर, dumka, गिरिडीह, धनबाद और जमशेदपुर आदि जिलों के मरीज विमान विभाग या संबंधित जिलों के डीसी से संपर्क करेंगे। Ranchi में पीएम आवास योजना के लिए लॉटरी कार्यक्रम। प्रधानमंत्री आवास योजना की तृतीय घटक के अंतर्गत इस्लाम नगर की असलम बस्ती में निर्माणाधीन आवासों का आवंटन होना है। इसमें दो सौ इक्यानवे आवास है। इन आवासों का आवंटन लॉटरी के माध्यम से होना है। बता दें, Ranchi नगर निगम ने इसके लिए मोराबादी के संगम गार्डन में लॉटरी कार्यक्रम आयोजित किया है। इस लॉटरी कार्यक्रम में वही लोग शामिल हो सकते हैं जिन्होंने पीएम आवास के लिए पहली किस्त यानी बीस हज़ार रुपये निगम कार्यालय में जमा किए हैं। निगम ने उन लोगों की लिस्ट भी जारी की थी। निगम की ओर से जारी लिस्ट में कुल दो सौ तिरासी लाभुकों के नाम हैं, लेकिन लाभुकों को आवास दो सौ इक्यानवे दिए जाना है। कुछ लोगों ने पहली किस्त जमा नहीं की, इसलिए उनका नाम सूची से हटाया। बता दें, निगम के सहायक आयुक्त ने सूची पर आपत्ति दर्ज करने के लिए निवेदकों को इक्कीस अप्रैल 2023 तक का समय दिया था।
पटना से Ranchi जा रही बस रामगढ़ में दुर्घटनाग्रस्त। बिहार के पटना के बख्तियारपुर से Ranchi जा रहे यात्रियों से भरी बस रामगढ़ के चुट्टूपालू घाटी में दुर्घटनाग्रस्त हो गई है। घटना में दस लोगों के जख्मी होने की सूचना है। घायलों में चार लोगों की स्थिति गंभीर थी। उन्हें आनन फानन में स्थानीय पुलिस की मदद से रिम्स में इलाज के लिए भेज दिया गया है। अन्य घायलों का इलाज स्थानीय अस्पताल में कराया जा रहा है। बस में सवार एक यात्री ने बताया है कि सुबह बस रामगढ़ स्टैंड से खुली। चुट्टूपालू घाटी में प्रवेश करने के साथ ही तेज आवाज़ के साथ जबरदस्त झटका लगा। इसके बाद बस में चीख पुकार मच गई। पीछे से आ रहे लोगों की मदद से घायल यात्रियों को बस से निकाला गया। Jharkhand में सूख गए चार हजार से अधिक जलाशय। Jharkhand में कुल एक लाख सात हजार पाँच सौ अंठानवे जलाशय हैं। इनमें से एक लाख छः हजार एक सौ छिहत्तर गाँव तथा चौदह सौ बाईस शहरी इलाके में हैं। इनमें से चार हज़ार पचहत्तर जलाशय सूख गए हैं। वहीं सोलह सौ नवासी जलाशयों पर निर्माण कार्य होने से उसका उपयोग नहीं हो पा रहा है। बता दें, राज्य के 560 जलाशयों का अतिक्रमण भी हो चुका है। देश में पहली बार जलाशयों का सेंसस हुआ है। इसमें सभी राज्यों के जलाशयों की स्थिति की जानकारी दी गई है। रिजर्वर के मामले में Jharkhand का स्थान पूरे देश में दूसरा है। जल संरक्षण के लिए किए गए प्रयास में Jharkhand को पांचवा स्थान मिला है। रिपोर्ट में बताया गया है कि राज्य के 560 जलाशयों का अतिक्रमण हो चुका है। इसमें चार सौ बहत्तर तालाब व सैंतीस जल संकट के लिए बनाए गए परकोलेशन टैंक व चेक डैम हैं। वहीं तीस टैंक, बारह रिजर्वायर, पाँच झील तथा एक अन्य जलाशय हैं। इनमें से बाईस जलाशयों में पच्चीस फीसदी से कम कब्जा है। सात पर पच्चीस से पचहत्तर फीसदी तक का कब्जा है। वहीं एक जलाशय पर पचहत्तर फीसदी से अधिक कब्जा है। तालाबों की संख्या के मामले में Jharkhand पूरे देश में पांचवें स्थान पर है। हनी ट्रैप का शिकार होने से बचे बीजेपी विधायक सीपी सिंह। विधायक सीपी सिंह ने प्रेस वार्ता कर बताया है कि कल रात एक महिला का वीडियो कॉल आया था। मैंने जैसे ही फोन उठाकर कान में लगाया, मुझे अश्लील बातें सुनाई देने लगी। मैंने फ़ोन काटने का बहुत प्रयास किया, अंत में फ़ोन स्विच ऑफ करना पड़ा। आज सुबह ही पूरे मामले को लेकर लालपुर थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई है। सीपी सिंह ने बताया है कि कॉल लगभग तीस सेकेंड का रहा। मुझे वीडियो कॉल की आदत नहीं थी, इसलिए मैंने फ़ोन कान पर ही लगाया। वह आगे कहते हैं कि मेरी आदत है कि मैं फ़ोन को हमेशा अपने पास रखता हूँ, चाहे कोई किसी भी वक्त फ़ोन करे मैं उठा लेता हूँ। कई बार इस तरह से मैंने लोगों की मदद भी की है, पर मैंने बस हेलो हेलो ही कहा होगा कि दूसरी तरफ से अश्लील बात शुरू हो गई थी। बोकारो के मंदिर में चोरी करने वाले चार अपराधी गिरफ्तार। बोकारो के विभिन्न तेरह मंदिरों में 11 अप्रैल से लेकर 16 अप्रैल तक दान पेटी और वहां रखे जेवरात आदि चोरी करने के मामले में पुलिस ने चार युवक को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं घटना को अंजाम देने में प्रयुक्त दो बाइक भी जब्त किया गया है। वहीं चोरी गया दान पेटी भी बरामद कर लिया गया है। इन चोरों ने मंदिर में लगातार घटनाओं को अंजाम देकर पुलिस वालों के नाक में दम कर रखा था। पुलिस को सूर्य मंदिर चंचली मंदिर और ऋतुडीह मंदिर से जब चोरों की सीसीटीवी फुटेज मिली तो उनके पहचान में जुट गई थी। पुलिस जिले के सभी थाना में और सोशल मीडिया में फुटेज को शेयर कर दिया था, जिसके आधार पर कसमार के ग्रामीणों ने चोरों की पहचान कर ली। अपनों से ठुकराए बुजुर्गों का सहारा बनेगा दूसरा बचपन। अपनों से खासकर परिवार के सदस्यों के द्वारा ठुकराए गए बुजुर्ग भी अब सुकून भरी जिंदगी व्यतीत कर पाएंगे। वर्षों के इंतजार के बाद बता दें, कोडरमा जिले का पहला ओल्ड एज होम बनकर तैयार हो गया है। जल्द ही इसकी शुरुआत होगी। झुमरी तिलैया नगर परिषद कार्यालय के पास बंद पड़े सरकारी स्कूल के भवन में ओल्ड एज होम का निर्माण कराया गया। करीब अड़तीस लाख रुपए की लागत से तैयार किए गए इस होम में बुजुर्गों की सेवा को लेकर सभी सुविधाएं बहाल की गई है। कुछ माह के अंदर ही तैयारी हुए इस होम का नाम जिला प्रशासन ने दूसरा बचपन दिया है। बहुत जल्द इसका उद्घाटन महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग के मंत्री जोबा मांझी के हाथों कराने की तैयारी है। जिस चाट को खाकर बीमार पड़े थे सैकड़ों, अभी तक नहीं लिया गया सैंपल। धनबाद के बलियापुर में चड़क पूजा मेला में चाट और गुपचुप खाकर बीमार हुए 200 लोगों पर अभी तक प्रशासनिक रिपोर्ट पूरी नहीं हो पाई है। दरअसल पूरा मामला फूड सेफ्टी अफसर विभाग में आकर फंस गया है। धनबाद में पिछले तीन महीने से फूड सेफ्टी अफसर का पद खाली है। बोकारो के फूड सेफ्टी अफसर को इसका प्रभार दिया गया है, लेकिन मेले में खाए गए चाट और गुपचुप का सैंपल प्रशासनिक तौर पर नहीं लिया गया। ऐसे में बिना सैंपल के किस खाद्य पदार्थ में क्या था, इसकी जांच स्पष्ट नहीं हो पा रही है। यही वजह है कि प्रशासनिक जांच के बावजूद रिपोर्ट उपायुक्त को अभी तक नहीं सौंपा गया है। बता दें, बीस अप्रैल को लोगों के बीमार होने पर उपायुक्त संदीप सिंह ने तीन सदस्य कमेटी गठित करके रिपोर्ट सौंपने का निर्देश दिया था। रूबिका हत्याकांड के आखिरी गुनाहगार को पुलिस ने किया गिरफ्तार। बोरियो थाना क्षेत्र के गोंडा पहाड़ की रहने वाली रूबिका पहाड़ी हत्याकांड के अंतिम आरोपित सलीम अंसारी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। सोमवार की शाम बोरियो थाना की पुलिस ने उसे बोरियो तीन पहाड़ मुख्य मार्ग पर चतरा धोंगरा में स्थित पहाड़ी होटल के पास से गिरफ्तार किया। वह बाइक से कहीं जा रहा था, तभी पुलिस ने उसे धर दबोचा। बता दें, घटना के बाद वह हैदराबाद भाग गया था। इन दिनों ईद मनाने आया था। स्वास्थ्य जांच के बाद उसे जेल भेजने की तैयारी की जा रही है। वह बोरियो के ही फाजिल टोला का रहने वाला है तथा जेल में बंद स्टैंड किरानी मैनुअल हक मोमिन का दामाद है। फरवरी में नई दिल्ली से गिरफ्तार कर इस हत्याकांड के मुख्य आरोपी मैनुअल अंसारी से पूछताछ के दौरान उसका नाम बताया गया था। Jharkhand के प्राइवेट स्कूल के फीस बढ़ने से अभिभावक परेशान। Jharkhand के प्राइवेट स्कूलों ने मनमाने तरीके से स्कूल की फीस बढ़ोतरी की है, जिस पर अभिभावक मंच ने नाराजगी जताते हुए इसे नियम विरुद्ध बताया है। बता दें, राजधानी Ranchi समेत राज्य के विभिन्न शहरों में स्थित निजी स्कूलों द्वारा स्कूल फी एवं अन्य मदों की राशि में इजाफा किया गया है। स्कूल प्रबंधन द्वारा लगभग बीस फीसदी तक की गई बढ़ोतरी ने कहीं न कहीं अभिभावकों की परेशानी बढ़ा दी है। प्राइवेट स्कूलों में पढ़ा रहे प्रति बच्चा पाँच सौ से लेकर सात सौ रुपये अतिरिक्त देना होगा।
Jharkhand शिक्षा न्यायाधिकरण एक्ट 2019 के अनदेखी कर निजी विद्यालयों द्वारा मनमाने तरीके से की गई स्कूल फी वृद्धि पर अभिभावक मंच ने ऐतराज जताया है। Jharkhand में सेब की खेती संभव। Jharkhand में सेब की खेती को लेकर Ranchi के बिरसा कृषि यूनिवर्सिटी में रिसर्च के उत्साहवर्धक परिणाम सामने आ रहे हैं। सेब के पौधे में फल लगने से उत्साहित वैज्ञानिकों ने कहा है कि आने वाले दिनों में Jharkhand में सेब की खेती संभव होगा। बता दें, सेब को ठंडे प्रदेशों में उत्पादित होने वाला फल माना जाता है। सेब का नाम लेते ही मन में कश्मीर और हिमाचल प्रदेश के सेब के बगीचे का दृश्य सामने आने लगता है। अभी तक यह माना जा रहा था कि सेब के फूल से फल बनने के समय बर्फबारी होनी जरूरी होती है। ऐसे में बिरसा कृषि विश्वविद्यालय के उद्यान विभाग में सेब को लेकर एक रिसर्च चल रहा है। गर्म प्रदेश में सेब की खेती की संभावना को लेकर बिरसा कृषि विश्वविद्यालय के प्रारंभिक नतीजा उत्साहवर्धक रहा है। धन्यवाद।